हेलो एवरीवन, आप लोग का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। तो आप लोग कैसे हैं? आई होप आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज हम लोग Phylum Coelenterata के Polymorphism टॉपिक के बारे में स्टडी करेंगे। Polymorphism इन Coelenterates। तो हम लोग Phylum Coelenterata के Polymorphism के बारे में स्टडी कर लेते हैं। फर्स्ट पॉइंट है मोर देन वन टाइप के सेम स्पीसीज में अकरेंस है जो फॉर्म एंड फंक्शन में भिन्न होती है, इसे Polymorphism कहा जाता है। एक से अधिक प्रकार के समान स्पीसीज में जो पाए जाते हैं वो फॉर्म एंड फंक्शन में भिन्न होते हैं, उसे Polymorphism कहा जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है Coelenterates में अलग-अलग डिफरेंट इंडिविजुअल्स या जॉइट्स कॉलोनी के फॉर्म में यूनाइटेड है। Coelenterates में अलग-अलग डिफरेंट इंडिविजुअल्स या जॉइट्स कॉलोनी के रूप में यूनाइटेड होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है इस प्रकार Polymorphism हाइड्रोजोआन कॉलोनी की एक इंपॉर्टेंट फीचर है। इस प्रकार Polymorphism हाइड्रोजोआन कॉलोनी की एक इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण फीचर होती है, महत्वपूर्ण विशेषता होती है। पैटर्न ऑफ Polymorphism, हम लोग Polymorphism के पैटर्न के बारे में स्टडी कर लेते हैं। Polymorphism की डिग्री हाइड्रोजोआ के डिफरेंट ग्रुप्स में ग्रेटली वेरीज होती है। Polymorphism की डिग्री हाइड्रोजोआ के डिफरेंट अलग-अलग ग्रुप्स में ग्रेटली वेरीज होती है, ग्रेटली भिन्न होती है। तो पहला है डाइमॉर्फिक। तो चलिए हम लोग डाइमॉर्फिक के बारे में स्टडी कर लेते हैं। Polymorphism का यह pattern many hydrozoan colonies like Obelia, Turbellaria ETC से एक्सहिबिट किया गया। Polymorphism का यह पैटर्न कई हाइड्रोजोआ के, हाइड्रोजोआ कॉलोनी के जैसे ओबेलिया, टर्बुलेरिया ईटीसी से एक्सहिबिट किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है उनके पास ओनली टू टाइप्स के जॉइट्स हैं। उनके पास केवल दो प्रकार के जॉइट्स होते हैं। गैस्ट्रोजॉइड्स फीडिंग के साथ कंसर्ड है। गैस्ट्रोजॉइड फीडिंग के साथ कंसर्ड होता है। वाइल गोनोजॉइड्स या blastostyles asexual budding, sexual medusae या गोनोपोर से फॉर्म होते हैं, जबकि गोनोजॉइड्स या ब्लास्टोस्टाइल्स एसेक्सुअल बडिंग, अलैंगिक बडिंग, सेक्सुअल मेड्यूसी या गोनोफोर्म से फॉर्म होते हैं, उसका फॉर्मेशन होता है। नेक्स्ट पॉइंट है इस प्रकार कॉलोनीज बियरिंग को ओनली टू टाइप के इंडिविजुअल को डाइमॉर्फिक कहा जाता है। इस प्रकार कॉलोनीज बियरिंग को ओनली केवल दो प्रकार के इंडिविजुअल को डाइमॉर्फिक कहा जाता है एंड इस फिनोमिना को डाइमॉर्फिज्म कहा जाता है और इस पूरे घटना को, पूरे फिनोमिना को डाइमॉर्फिज्म कहा जाता है।
दूसरा पैटर्न है ट्राईमार्फिक। तो चलिए हम लोग ट्राईमार्फिक के बारे में स्टडी कर लेते हैं। तो फर्स्ट पॉइंट है सम फॉर्म ट्राईमार्फिक है, कुछ ही फॉर्म ट्राईमार्फिक होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है गैस्ट्रोजॉइड्स एंड गोनोजॉइड्स के अलावा वे एक थर्ड टाइप इंडिविजुअल्स भी हैं, वे डेक्टाइलोजॉइड्स कहलाते हैं। गैस्ट्रोजॉइड्स और गोनोजॉइड्स के अलावा एक तीसरे थर्ड टाइप इंडिविजुअल्स भी होते हैं, उसे डेक्टाइलोजॉइड्स कहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है ये फंक्शनली रूप से non feeding and defensive polyps को निमेटोसिस्ट की बैटरीज की बियरिंग है और ये फंक्शनली रूप से non feeding and defensive polyps को निमेटोसिस्ट की बैटरीज की बियरिंग होती है। तीसरा पैटर्न है पॉलीमॉर्फिक। तो चलिए हम लोग पॉलीमॉर्फिक के बारे में स्टडी कर लेते हैं। सिलेंट्रेट्स के पास थ्री टाइप के इंडिविजुअल्स के तुलना में अधिक हैं, उसे पॉलीमॉर्फिक कहा जाता है। सिलेंट्रेट्स के पास तीन प्रकार के इंडिविजुअल्स की तुलना में अधिक होते हैं, मोर देन होते हैं, उसे पॉलीमॉर्फिक पैटर्न कहा जाता है। इसका एग्जाम्पल है हाइड्रेक्टेनिया कॉलोनी फाइव टाइप्स के पॉलिप्स वाले ईच परफॉर्मिंग के स्पेशलाइज्ड फंक्शन करते हैं। हाइड्रेक्टिया कॉलोनी पांच प्रकार के पॉलिप्स वाले प्रत्येक परफॉर्मिंग के लिए विशेष फंक्शन करते हैं। ये पांचों प्रकार के फंक्शन है। पहला है गैस्ट्रोजॉइड्स फॉर फीडिंग के लिए, दूसरा है स्पाइरल डेक्टाइलोजॉइड्स फॉर प्रोटेक्शन के लिए, तीसरा है long sensory tentaculozoids with sensory cells के लिए, चौथा है skeletozoids as spiny projections of chitin के लिए, पांचवा है गोनोजॉइड्स या रिप्रोडक्टिव इंडिविजुअल्स के लिए। तो इसके पांच प्रकार के फंक्शन होते हैं। तो फ्रेंड्स आप लोग Phylum Coelenterata के पॉलीमार्फिज्म को देख सकते हैं, उसके तीनों पैटर्न के बारे में स्टडी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप लोग को वीडियो पसंद आया हो तो like share comment and subscribe कीजिएगा। और फ्रेंड्स आप लोग को B S C M S C का हिंदी इंग्लिश मीडियम में नोट्स चाहिए तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, उसको हम आगे वाले वीडियो में लेकर आएंगे। Thanks everyone.